तेघड़ा बाजार में सेक्स रैकेट का बहुत बड़ा खुलासा। यदि आप तेघड़ा बाजार में रहते हैं और वो भी उस जगह पे जहां अनुमंडल पदाधिकारी का कार्यालय है, अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी का मुख्यालय है, तो आपको अमूमन रूप से लगेगा कि आप सुरक्षित हैं और आप बिल्कुल बेफिक्र होकर रहेंगे। लेकिन इसी कार्यालय के आसपास रहने वाले कुछ ऐसे भी लोग हैं जो अपने घरों में बेखौफ होके सेक्स का बहुत बड़ा रैकेट चलाते हैं।
आरती सुनो ने मिली गेल छौ तोर आरती ठीक ना? बेगूसरायमे छौ। तऽ तो तेघड़ा थानामे ई नंबर पर थाना नंबर से बात कर सकै छौ ठीक ना?
और इसका उद्भेदन आज एक बार तेघड़ा अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी के नेतृत्व में बनी टीम, जिसमें थाना अध्यक्ष तेघड़ा और कई अन्य पदाधिकारियों ने इस सेक्स रैकेट का खुलासा किया और उसके बाद जिस घर में यह व्यापार चल रहा था उसे सील किया।
अभी तो हम तेघड़ा थाना आबो ठीक ना? हाँ। ओकर बाद तोरा भेंट करवा देबो तो बच्ची के तू ले जा सकै छौ। हाँ चल।
घटना है बेगूसराय जिला के तेघड़ा थाना अंतर्गत, जहां की अनुमंडल मुख्यालय से मजह 300 मीटर की दूरी पर जिस घर में सेक्स रैकेट चल रहा था, गुप्त सूचना मिली और जब पुलिस की टीम वहां पहुंची तो उस घर में एक युवक, एक युवती एक पलंग पे आपत्तिजनक स्थिति में नजर आए। महिला पुलिस और थाना अध्यक्ष अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी के नेतृत्व में दोनों को वहां से गिरफ्तार किया गया, तेघड़ा थाना लाया गया। शुरू हुई तफ्तीश तो जानकारी चली कि पकड़ी गई लड़की उत्तर प्रदेश की है और यह जो घर जहां पकड़ा गया आज नहीं पिछले कई वर्षों से सेक्स रैकेट के उपयोग में लाया जाता था, जिसमें कुल छह कमरे हैं। छह को प्रशासन ने सील कर लिया है और सरकारी मोहर लगा दिया गया है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल आता है कि इस सेक्स रैकेट से जो जुड़े हुए बच्चे हैं, जो युवक हैं, जो युवतियां हैं, सब 20 वर्षों से लेके 25 वर्ष के उम्र के हैं और इनमें कई ऐसे लड़के हैं जिनके पिता पुलिस पदाधिकारी हैं, तो किन्हीं के पिता अंचल अधिकारी होने की भी सूचना मिल रही है।
बेगूसराय एस पी ऑफिस लग कथी लए की होतै तोरा? खाना पीना दे देना। खिला पिला के छोड़ना।
सूत्रों से यदि माने तो वर्तमान इस केस में छह लोगों के विरुद्ध मामला दर्ज किया गया है, जिसमें एक युवक पकड़ा गया जिसे व्यवहार न्यायालय बेगूसराय भेज दिया गया है और बाकी अन्य लोगों को ढूंढने की कवायद चल रही है। इसमें एक और सबसे बड़ा खुलासा है, कुछ लोगों के मोबाइल भी सील किए गए हैं, जब्त किए गए हैं, जिन्हें प्रशासन कड़ी निगाह से तकनीकी टीम के द्वारा ढूंढ रही है और उसमें कई ऐसे राज खुले हैं जिन राजों को जानने के बाद आप भौचक्के रह जाएंगे। हालांकि कहें तो यह तेघड़ा अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी की बहुत बड़ी कार्रवाई है, क्योंकि भला बीचों शहर के बीचों बीच बाजार स्थित भवन में ऐसा काम हो, इस प्रकार का घिनौना काम हो, तो उससे हर कोई अपना नज़र मोड़ लेता है। और अब अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी तेघड़ा ओम प्रकाश की माने तो उनका कहना है कि इस पूरे केस में ये पांच लोग ही नहीं, दर्जनों लोग जुड़े हुए हैं और सबों का तार एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। उन सबों की केवल गुत्थी सुलझाई जा रही है और जितने भी लोग इस जांच में दृष्टि गोचर होंगे सबों के ऊपर विधिवत कार्रवाई होगी। और यह एक संदेश भी उन लोगों का है जो लोग अपने आप को अपने पद पे, अपने पैसे पे, अपने पावर का गलत दुरुपयोग करके और अभी भी इस वर्तमान समय में जब बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात आती है और उस विषम परिस्थिति में भी सैक्स रैकेट चलाते हैं और लड़कियों के साथ अभद्र व्यवहार करते हैं, बर्ताव करते हैं। अपने आप में यह डराने वाला तस्वीर है, कपाने वाला तस्वीर।